Audio Jungle. Audio Jungle.
Hi friends, welcome to my channel Saini's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही बढ़िया रेसिपी जो कि है बलून भटूरे की। बिल्कुल गोल गोल सॉफ्ट सॉफ्ट और फूले फूले भटूरे आपके भी बनेंगे। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रही हूँ, अगर आप मेरे रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ पर है हमारे पास दो कप मैदा, जिसमें हम डालेंगे दो चम्मच सूजी। मैंने यहाँ पर फ़ाइन वाली सूजी का यूज़ किया है, आप कोर्स सूजी का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और एक पिंच के करीब बेकिंग सोडा। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चीनी और दो बड़े चम्मच दही। खट्टा दही यूज़ कर रही हूँ मैं। और हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल डालने के बाद हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले ऐसे ही मिक्स करेंगे हाथों से। और अब पानी डाल डाल कर इसका एक बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो यह आप देख सकते हो कितना बढ़िया सॉफ्ट डो हमारा तैयार हो चुका है। और अब हमें इसको रेस्ट देना है दो घंटे के लिए। दो घंटे के लिए आप इसको ढककर साइड पे रखिए ताकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से फर्मेंट हो जाए। तो यहाँ आप देख सकते हो दो घंटे हो गए हैं और हमारा डो जो है कितना अच्छा स्ट्रेची और सॉफ्ट बन गया है। हल्का सा स्टिकी है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब आप इसमें सूखा मैदा या फिर आटा डस्ट करिए और भटूरे बेल लीजिए। इस तरह से इक्वल इक्वल हर जगह से आपको बेलना है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि कहीं से मोटा है और कहीं से पतला। और इसको हमें ऑयल में फ्राई कर लेना है। इस तरह से दबा दबा कर हमें इसको फ्राई करना है तो ही आपके भटूरे जो है वो फूलेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया तरीके से हमारा जो बलून भटूरा है वो कितने अच्छे तरीके से फूल गया है, कितना बढ़िया लग रहा है। इसी तरह से आपके भी भटूरे बनेंगे, बस मेरी वीडियो को फॉलो करिएगा स्टेप बाय स्टेप। और अब हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार सैलेड जो आप इसके साथ खाएंगे, जो कि है धनिया पत्ता हमने काट लिया है और हमने लिया है हरी मिर्च और इसको हम कूट लेंगे इस तरह से। अब एक प्लेट में हम ले लेंगे प्याज और मूली और इसमें हम डाल देंगे हमारी कुटी हुई हरी मिर्च और धनिया पत्ता। इस तरह से हमें डाल देना है इसको इसके ऊपर। और अब हम इसमें डाल देंगे काला नमक, चाट मसाला और मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे कितने प्यारे प्यारे भटूरे जो वो फूल के एकदम तैयार हो चुके हैं। गर्मा गर्म इसको इंजॉय कीजिए। और इसको मैं सर्व कर रही हूँ हमारी सैलेड के साथ, जो कि रेसिपी मैंने बताई है। अगर इस सैलेड को आप इस भटूरे के साथ ट्राई कर रहे हो तो बहुत ही मज़ा आ जाने वाला है आपको। और यहाँ पर है मेरे पास chana masala और पनीर चिली, दोनों की रेसिपी जो है वो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो। तो बस फ्रेंड्स, ये थी हमारी रेसिपी बलून जैसे गोल गोल सॉफ्ट सॉफ्ट भटूरे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।